नमस्कार किसान भाइयों, आज की नई वीडियो में जानकारी लेकर आए हैं पोटेशियम ह्यूमेट के बारे में, जिसे कि आप ह्यूमिक एसिड के नाम से भी जानते हैं। तो आज जानेंगे कि ये कैसे तैयार किया जाता है, कितने प्रकार का होता है और इसकी मुख्य भूमिका क्या रहती है हमारी फसलों के लिए। अगली पॉइंट में हम जानेंगे कि इसकी कितनी मात्रा हमें उपयोग करनी चाहिए और किन किन खादों के साथ में हम इसका उपयोग कर सकते हैं। तो आज सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको दी जाएगी, तो बने रहिए इस वीडियो पर और शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। सबसे पहले क्वेश्चन में जानेंगे कि ह्यूमिक एसिड क्या है और इसे किस प्रकार से तैयार किया जाता है। ह्यूमिक एसिड या पोटेशियम ह्यूमेट ये काले कलर का फ्लैक्स में पाया जाता है और काले कलर का तत्व ये इसलिए भी होता है कि ये कोयले की खान से निकलता है। कोयले की खदानों से निकलने के बाद में इस पर पोटास की क्रिया करके इसे एग्रीकल्चर यूज़ के लिए तैयार किया जाता है। पोटास की क्रिया करने के कारण ही इसका नाम पोटेशियम ह्यूमेट पड़ा है। क्वेश्चन नंबर दो में जानेंगे कि कृषि उपयोग हेतु ह्यूमिक एसिड कितने प्रकार का होता है और इसकी क्या-क्या विशेषताएं रहती हैं। ह्यूमिक एसिड मूलतः तीन प्रकार का पाया जाता है, जैसे कि पाउडर फ्लेक्स ह्यूमिक एसिड जिसे हम बोलते हैं, दूसरा दानेदार बेंटोनाइट कोटेड ह्यूमिक एसिड होता है और तीसरा ह्यूमिक एसिड को हम लिक्विड फॉर्म में तैयार करते हैं, जिसमें कि जिब्रेलिक एसिड और फुलविक एसिड मिलाकर इसे तैयार किया जाता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं ह्यूमिक एसिड पाउडर की। इस प्रकार का जो ह्यूमिक एसिड होता है वो पोटास की क्रिया करके बनाया जाता है और इसे हम पोटेशियम ह्यूमिक एसिड 98% के नाम से भी जानते हैं। इस प्रकार का ह्यूमिक एसिड फसलों के लिए बहुत ही कारगर साबित होता है और इसे हम शुद्ध ह्यूमिक एसिड कह सकते हैं। दानेदार या बेंटोनाइट कोटेड ह्यूमिक एसिड, इस प्रकार के ह्यूमिक एसिड को हम मिट्टी पर कोट करके या बेंटोनाइट पर कोट करके तैयार करते हैं और ये हमारा ह्यूमिक ग्रेन्युअल के नाम से भी जाना जाता है। लिक्विड ह्यूमिक की अगर हम बात करें तो इसमें हम 98% शुद्ध ह्यूमिक एसिड को पानी के साथ मिलाकर इसे हम लिक्विड डोज तैयार करते हैं, जिसे कि स्प्रे के जरिए से खेतों में दिया जाता है। तो किसान भाइयों, अगले क्वेश्चन में हम बात करते हैं कि ह्यूमिक एसिड का उपयोग किन-किन फसलों में किया जा सकता है। ह्यूमिक एसिड का उपयोग आप हर प्रकार की फसल में कर सकते हैं, जैसे गेहूं, मक्का, ज्वार, बाजरा, धान और ज़मीन के नीचे लगने वाली फसलें जैसे गाजर, आलू, मूली, शलगम, इन सभी प्रकार की फसलों में और हर प्रकार की सब्जी में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे फ्लैक्स में और स्प्रे में दोनों प्रकार से आप इसका उपयोग कर सकते हैं।
अगले क्वेश्चन में बात करते हैं कि फसल में ह्यूमिक एसिड की मुख्य भूमिका क्या रहती है, यह किस प्रकार से पौधे के लिए कार्य करता है। तो किसान भाइयों, जैसा कि आप इस चित्र में देख पा रहे हैं, ह्यूमिक एसिड पौधे के वनस्पतिक विकास में बहुत मुख्य भूमिका निभाता है, जिसमें कि प्रकाश संश्लेषण का कार्य बहुत सफाई से यह करता है और पौधे की पत्तियों को हरा भरा रखने का काम करता है। और जैसे पौधे में भोजन को ग्रहण करने की क्षमता होती है उसको बढ़ाता है। पौधों की जड़ों का विकास करने के साथ साथ यह सबसे अच्छा जो काम करता है, यह मिट्टी को भुरभुरा कर देता है, जिससे कि पौधे की जड़ें मिट्टी में अच्छे से नीचे की तरफ जा सकती हैं और जो फसलें मिट्टी के नीचे लगने वाली हैं, आलू, गाजर, मूली, उन फसलों में बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिलती है। उनका उत्पादन बढ़ाने में ह्यूमिक एसिड बहुत मुख्य रोल प्ले करता है। इसी के साथ में जो भी पौधे फल तथा फूल की तरफ बढ़ रहे होते हैं उनमें यह फूल बढ़ाने का काम करता है। फल भी बहुत अच्छा आता है, क्योंकि पौधा जब स्वस्थ रहता है तो उस पर फल और फूल आना स्वाभाविक है। तो किसान भाइयों, आप पौधे के संपूर्ण विकास के लिए, चाहे वो ज़मीन के अंदर विकास करना है चाहे ज़मीन के बाहर करना है, आप किसी भी प्रकार के विकास के लिए आप पोटेशियम ह्यूमेट का इस्तेमाल कर सकते हैं और पौध किसी भी प्रकार की फसल में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब जान लेते हैं इसकी मात्रा के बारे में कि कितनी मात्रा हमें इसकी डालनी चाहिए और किस प्रकार से इसका उपयोग करना चाहिए। तो किसान भाइयों, यहाँ पर मैं आपको प्रति एकड़ के हिसाब से डोज बताने वाला हूँ, जो कि दानेदार पोटेशियम ह्यूमेट होता है, जिसे हम मिट्टी पर कोट करके तैयार करते हैं, उसे आप प्रति बीघा एक किलो के हिसाब से डालें और प्रति एकड़ छः किलो आखिरी जुताई के साथ में लगा सकते हैं। इसे आप खाद के साथ मिलाकर जाइम के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा साल्ट है पाउडर humic, जिसे कि आप यूरिया के साथ में मिलाकर प्रति एकड़ एक किलो डाल सकते हैं, जो कि 98% का साल्ट माना जाता है। और तीसरा प्रो, प्रोडक्ट है तरल लिक्विड humic, जिसका एक लीटर मात्रा आप लेकर एक एकड़ में स्प्रे के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें कि आप कम से कम प्रति बीघा के हिसाब से एक टंकी पानी लें और छः टंकी पानी प्रति एकड़ आपको इस्तेमाल करना चाहिए।
तो किसान भाइयों, आज आपने जाना कि हम पोटेशियम ह्यूमेट का इस्तेमाल किस प्रकार से कर सकते हैं, किन किन फसलों में कर सकते हैं और इसका क्या क्या हमें रिजल्ट मिल सकता है। तो आशा करता हूँ आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी और आप अच्छे से अब इसका इस्तेमाल कर पाएंगे। अगर कोई और भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।